नमस्कार भैया और बहनी, देखिए गर्मी बहुत तेज है, जल्दी से पढ़ लेते हैं cell wall क्या होता है। जैसा कि आप जानते हो class 9 का एक तो चैप्टर है the fundamental unit of life, तो उसी में एक तो छोटा सा टॉपिक आता है ये cell wall. अब ये cell wall क्या होता है, क्यों होता है, किस लिए होता है, क्या काम करता है, इसी सब के बारे में जानने वाले हैं। देखिए ये जो cell wall होता है, सबसे पहले समझिए cell wall होता कहाँ है। तो जैसा कि आप जानते हो जो प्लांट होता है, प्लांट भी पूरा सेल से बना होता है। तो जो प्लांट की सेल होती है और उस सेल का जो सबसे बाहरी वाला लेयर होता है उसी का हम cell wall कहते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो ये प्लांट सेल है। अब ये जो प्लांट सेल है इसकी जो सबसे बाहरी वाली लेयर है उसी का हम cell wall कहते हैं। अब आपके मन में, आपके पेटवा में, आपके आंत में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा, क्या ये cell wall हमारे अंदर होता है? तो हमारे अंदर नहीं होता, यानी कि एनिमल के अंदर ये नहीं पाया जाता। देखिए ये जो cell wall होता है ये सबसे बाहरी लेयर होती है प्लांट सेल की, और उसके अंदर होता है सेल मेम्ब्रेन, और फिर उसके अंदर होता है पूरा साइटोप्लाज्म और सेल ऑर्गेनल्स प्लांट सेल के अंदर। समझ गए क्या होता है cell wall? जो प्लांट सेल होता है उसकी सबसे बाहरी लेयर cell wall कहलाती है, और फिर प्लांट सेल में उसके अंदर सेल मेम्ब्रेन होता है। और ये देखिए हमारी सेल है, हमारी सेल में cell wall नहीं पाया जाता। हम लोग की जो सेल होती है उसकी सबसे बाहरी लेयर सेल मेम्ब्रेन होती है। जान गए। अब देखिए ये जो cell wall होती है ये outer covering in plant cell, यानी कि जो प्लांट सेल होती है उसकी सबसे बाहरी लेयर और सबसे बाहरी कवरिंग होती है। अब ये जो cell wall होती है ये एब्सेंट होती है in animal cell, animal cell में एब्सेंट होती है, मैंने पहले बता दिया। ये जो cell wall होती है ये नॉन लिविंग होती है, यानी कि इसमें जान नहीं होती। अब ये जो cell wall होती है ये बनी हुई होती है सेलुलोज से। अब आप सेलुलोज सोच रहे हो क्या होता है, जैसे भैया प्रोटीन और प्रोटीन सुने हो ना, प्रोटीन विटामिन जैसे ये सब होते हैं वैसे सेलुलोज भी होता है। सेलुलोज जो रहता है कार्बोहाइड्रेट का ही पार्ट रहता है। अब देखिए ये जो cell wall होता है ये भैया रिजिड होता है। रिजिड का मतलब वो कठोर होता है, ये स्ट्रांग होता है, और तो और ये पोरस भी होता है। देखिए रिजिड का मतलब क्या है, रिजिड का मतलब होता है कठोर, यानी कि कठोर होता है। इसीलिए जो पेड़वा ओड़वा रहते हैं बहुत कठोर रहते हैं, बड़े दमदार रहते हैं। और ये जो cell wall होता है ये स्ट्रांग भी होता है, इसीलिए प्लांट स्ट्रांग होता है। देखिए आनी उनी आती है ना तो प्लांट वो गिरता नहीं, बहुत ज़्यादा आनी आती है तब गिरता है, और उसी अनियम हम लोग उड़ जाएंगे। अब देखिए ये जो cell wall होता है ये पोरस भी होता है। पोरस का मतलब क्या होता है, पोरस का मतलब ये होता है उसमें छोटे छोटे स्पोर होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं। छेद इसलिए होते हैं ताकि कोनो चीज़ अंदर आ सके, कोनो चीज़ बाहर जा सके सेल के अंदर। मान लीजिए सेल के अंदर कोनो चीज़ कमी हो गई तो उसके अंदर भी जाना जरूरी है ना। अब देखिए ये सेल है, मान लीजिए यहाँ पर मैं बना देता हूँ प्लांट सेल। अब ये प्लांट सेल, ठीक, इसके अंदर ये हो गई सेल मेम्ब्रेन, ये बाहरी लेयर क्या है, cell wall है, ठीक, cell wall, अंदर वाली सेल मेम्ब्रेन। अब ये जो cell wall होती है ना, इसे छोटे छोटे इसमें क्या होते हैं, छेद होते हैं। छेद इसलिए होते हैं ताकि मान लीजिए कोनो चीज़ अंदर जा सके, कोनो चीज़ बाहर आ सके, इसलिए ये छेद होता है। जान गए। अब देखिए ये जो cell wall होती है it provide definite shape to the cell, यानी कि जो सेल होती है उसको एक डेफिनेट शेप प्रोवाइड कराती है।
अब ये जो cell wall होती है, it provide strength, strength provide कराती है किसको, सेल को, और तो किसको, सेल को ही प्रोवाइड कराती है। अब देखिए ये जो सेल होती है ये it is permeable, permeable भी होती है। परमिएबल का मतलब क्या होता है ये जान लीजिए, बस यही सबसे इसका मेन काम है। परमिएबल का मतलब ये होता है अच्छी चीज़ को अंदर आने देना और बाहर चीज़ को ख़राब, मतलब ख़राब चीज़ को बाहर जाने देना, ये भी कह सकते हो। या तो आप कह सकते हो कोनो चीज़ रसा रसा के अंदर जाए, कोनो चीज़ रसा रसा के बाहर आए। मतलब, मतलब मान लीजिए यहाँ पर कोनो चीज़ है और उसको अंदर जाना है और ये अच्छी चीज़ है, तो ये जो cell wall है ना अंदर जाने देगा, लेकिन रसा रसा के अंदर हो जाता है, धीरे धीरे अंदर जाता है, ऐसे नहीं कि एक के आगे घुस जाएगा। तो ये cell wall क्या करता है, अच्छी चीज़ को अंदर जाने देगा, ख़राब चीज़ को बाहर आने देगा, तो ये परमिएबल भी होता है। तो अब आप जान गए होंगे क्या होता है cell wall, कहाँ होता है, किस लिए होता है, क्यों होता है, क्या काम करता है, इन सब के बारे में जान गए होंगे। तो यहाँ पर होती है वीडियो एंड, और वीडियो पसंद आई हो तो करिएगा अपने मौसा के पास सेंड। <laughs> मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।